प्रदेश के मुखिया सीएम शिवराज सिंह चौहान ने आगामी 26 जुलाई से 11वीं और 12वीं की ऑफलाइन कक्षाएँ अधिक क्षमता के साथ खोलने के निर्देश दे दिए हैं। सीएम के इस निर्देश के बाद शिक्षा विभाग तैयारियों में भी जुट चुका है, मगर अभिभावक अभी भी कोरोना की स्थिति को लेकर डरे हुए हैं। वहीं विभाग का कहना है कि बच्चों को स्कूल में उनके पेरेंट्स का सहमति पत्र जमा कराना होगा। प्रदेश में कोरोना संक्रमण की स्थिति नियंत्रण में आने के बाद अधिकांश गतिविधियाँ शुरू हो चुकी है। इसके चलते राज्य सरकार ने सतर्कता रखते हुए शैक्षणिक संस्थाओं को खोलने का निर्णय लिया। आगामी 26 जुलाई से 11वीं और 12वीं की ऑफलाइन कक्षाएँ 50 प्रतिशत क्षमता के साथ शुरू करने के निर्देश के बाद शिक्षा विभाग इसकी तैयारियों में लग चुका है। आपको बता दें कि इस दौरान स्कूल सप्ताह में चार दिन लगेंगे। दो दिन 50 प्रतिशत क्षमता का एक बैच व अगले दो दिन 50 प्रतिशत क्षमता का दूसरा बैच स्कूल आएगा। अतिरिक्त जिला परियोजना समन्वयक अधिकारी नरेंद्र जैन का कहना है कि बच्चों को स्कूल में उनके पेरेंट्स का सहमति पत्र भी जमा करना होगा। वहीं उन्होंने कहा कि ऑफलाइन के साथ ही ऑनलाइन क्लास और पढ़ाई भी जारी रहेगी।
आपको पता होगा कि हमारी डिजी लैब के माध्यम से कक्षा नौवीं से बारहवीं तक की हम शैक्षणिक सामग्री जो स्कूलों में कक्षावार वर्गवार ग्रुप बने हुए उसमें भेज रहे हैं। हमारा दूरदर्शन मध्य प्रदेश पर भी एक जुलाई से कक्षा नौवीं से बारहवीं तक क्लासरूम नाम से प्रसारण प्रतिदिन हो रहा है। तो ये दो माध्यम तो हमारे चल ही रहे हैं। हमारे स्कूल के शिक्षक ऑनलाइन क्लासेस भी चला रहे हैं, ये भी चलता रहेगा। और साथ साथ में जो बच्चे भौतिक रूप से स्कूल में आकर पालकों की सहमति से पढ़ना चाहेंगे, उनके लिए हम भौतिक रूप से अध्यापन कार्य शुरू करेंगे।
देखा जाए तो कोरोना की तीसरी लहर की आशंका के चलते बच्चों और उनके अभिभावकों में डर है। वहीं विभाग का कहना है कि बच्चों के स्वास्थ्य को देखते हुए कोविड प्रोटोकॉल का पूरा ध्यान रखने के सख्त निर्देश दिए जा चुके हैं। Bureau report, MP news, Indore.